स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक कवर हो गया है, तो अब आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझसे क्लियर कर सकते हैं।
मैम, जब मैं कल मार्केट जा रहा था कुछ सामान लेने के लिए, तो मेरे फादर ने मुझसे कहा कि उस सामान के पीछे चेक कर लेना कि आईएसआई या एग मार्क प्रेजेंट है या नहीं। तो जब मैंने अपने फादर से पूछा कि ये क्या होता है, तो उन्होंने मुझे कहा कि अपने टीचर से पूछना। तो मैम ये आईएसआई, एग मार्क होता क्या है?
बिल्कुल सही कहा तुम्हारे फादर ने। जब भी हम कोई भी कमोडिटी खरीदते हैं तो ये बहुत जरूरी है कि हम उसके पीछे बने आईएसआई या एगमार्क के मार्क को जरूर चेक करें, क्योंकि उसी से हमें कमोडिटी के बारे में पता चलता है। चलो वैसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो आज मैं आप सबको इसके बारे में बताती हूँ। स्टूडेंट्स, कंज्यूमर मूवमेंट के चलते जब गवर्नमेंट ने कोपरा यानी कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट को इनैक्ट किया 2005 में, तभी से पूरी कंट्री में डिफरेंट लेवल्स पर, जैसे कि स्टेट और नेशनल लेवल्स पर कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट्स सेटअप किए गए। ये कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट्स पूरी तरह से कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए और उनको जस्टिस दिलवाने और उन्हें एक्सप्लॉयटेशन से बचाने के लिए काम करते हैं, और इसीलिए सबसे पहले उन्होंने कंज्यूमर्स को अवेयर करना शुरू किया।
मैम, एक बात बताइए, इन डिपार्टमेंट्स ने कंज्यूमर्स को अवेयर क्यों किया? इनका काम तो बस कंज्यूमर्स को जस्टिस दिलवाना था ना?
स्टूडेंट्स, मैं मानती हूँ कि इन डिपार्टमेंट्स का काम पूरी तरह से कंज्यूमर्स को जस्टिस दिलवाना और उन्हें एक्सप्लॉयटेशन से बचाना है, और इन्होंने कंज्यूमर्स को अवेयर करना इसीलिए शुरू किया क्योंकि अगर कंज्यूमर्स खुद ही कॉन्शियस और अलर्ट हो जाएंगे अपने परचेज को लेकर, यानी कि वो किसी भी कमोडिटी को, किसी भी गुड्स और सर्विसेज को परचेज करने से पहले उसकी क्वालिटी को खुद ही एश्योर कर लेंगे, तो ऐसे में उनके साथ कम से कम इनजस्टिस होगा, कम से कम एक्सप्लॉयटेशन होगी, जिसकी वजह से कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट का मेन मोटिव जो कि कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करना है वो भी फुलफिल हो जाएगा। इसीलिए इन डिपार्टमेंट्स ने सबसे पहला स्टेप उठाया कि उन्होंने कंज्यूमर्स को अवेयर करना शुरू किया।
मैम, लेकिन कंज्यूमर्स क्या कर सकते हैं? हम कैसे प्रोड्यूसर्स या सेलर्स को रोक पाएंगे एक्सप्लॉयटेशन करने से?
स्टूडेंट्स, हम सब एज कंज्यूमर्स प्रोड्यूसर्स या सेलर्स को रोक नहीं सकते, लेकिन अगर हम सब कुछ सेफ्टी मेजर्स को ध्यान में रखते हुए अपने गुड्स और सर्विसेज को खरीदें तो ऐसे केस में हम सब एक्सप्लॉयटेशन और इनजस्टिस को फर्स्ट स्टेप पर ही रोक सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम सब पूरी तरह से कॉन्शियस हो जाएं, अलर्ट हो जाएं, तो आखिर इनजस्टिस कैसे कोई हमारे साथ कर सकता है? इसीलिए इन डिपार्टमेंट्स ने मिलकर सबसे पहले कंज्यूमर्स को अवेयर करा, और इसीलिए कंज्यूमर्स की हेल्प करने के लिए, ताकि वो अपने खरीदे हुए गुड्स और सर्विसेज की क्वालिटी को एश्योर कर सके, इन्होंने कुछ और स्टेप्स उठाए। इन्होंने सर्टिफिकेशन मार्क्स इशू किए जो कि सिर्फ उन्हीं गुड्स और सर्विसेज पर लगाए जाएंगे जो कि गवर्नमेंट के बनाए हुए सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के सेट को पूरी तरह से पूरा करेंगे। यानी कि दोस्तों, इन डिपार्टमेंट्स ने मिलकर गुड्स और सर्विसेज के लिए कुछ सेफ्टी स्टैंडर्ड सेट कर दिए, और सभी प्रोड्यूसर्स को कहा कि उन्हें इन सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को पूरा करना होगा, तभी उन्हें सर्टिफिकेशन मार्क्स मिलेंगे। जो सर्टिफिकेशन मार्क्स ये बताएंगे कि क्या गुड्स और सर्विसेज पूरी तरह से क्वालिटी एश्योर्ड है, क्या वो सेफ है, जिसकी हेल्प से कंज्यूमर्स भी अपने लिए बेस्ट चॉइस बना सकते हैं। स्टूडेंट्स, इन सेफ्टी स्टैंडर्ड्स में इंक्लूड किए गए आईएसआई, हॉलमार्क और एगमार्क जैसे मार्क्स जो अगर गुड्स के पीछे लगा दिए जाएं तो वो उनकी क्वालिटी को पूरी तरह से एश्योर करते हैं। और कंज्यूमर्स को बस इतना करना है कि उन्हें इन सर्टिफिकेशन मार्क्स को चेक करना है कि क्या गुड्स के पीछे ये मार्क्स हैं, और अगर ये मार्क्स हैं तो यानी कि गुड्स पूरी तरह से सेफ और एश्योर्ड है।
मैम, कल मेरी मॉम कुछ ज्वेलरी लाई है। मैंने जब चेक किया कि उसके पीछे आईएसआई मार्क है या नहीं, तो उसके पीछे तो कोई भी मार्क नहीं था और वो बहुत एक्सपेंसिव भी है, तो ऐसा क्यों?
दरअसल स्टूडेंट्स, गवर्नमेंट जो ये सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को सेट करती है, ये डिफरेंट गुड्स और कमोडिटीज के लिए डिफरेंट होते हैं, इसीलिए इन पर लगाए जाने वाले लोगोज भी डिफरेंट हैं। स्टूडेंट्स, ज्वेलरी जैसी एक्सपेंसिव आइटम्स पर आईएसआई नहीं बल्कि हॉलमार्क होता है और आईएसआई इलेक्ट्रॉनिक्स जैसी आइटम्स पर होता है। इनफैक्ट स्टूडेंट्स, ये भी जरूरी नहीं है कि सभी गुड्स और सर्विसेज के प्रोड्यूसर्स गवर्नमेंट के बनाए हुए इन सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को पूरा करें, उन्हें ही फॉलो करें, क्योंकि उनके गुड्स अगर डिफरेंट हैं तो उनके सेफ्टी स्टैंडर्ड्स भी डिफरेंट हैं। लेकिन यस स्टूडेंट्स, ये कंपलसरी है कि कुछ स्पेसिफिक गुड्स जो कि कंज्यूमर्स की हेल्थ पर इफेक्ट डाल सकते हैं या कि जो मास कंजम्पशन के गुड्स हैं, जैसे कि LPG cylinders, packed drinking water, food colours या फिर सीमेंट, ये गुड्स जो कि सभी लोग यूज करते हैं और सबकी हेल्थ पर इफेक्ट डाल सकते हैं, इन लोगों के प्रोड्यूसर्स, इन गुड्स के प्रोड्यूसर्स के लिए बहुत जरूरी है कि ये अपने गुड्स को सर्टिफाई करवाएं इन ऑर्गेनाइजेशन से। और एज कंज्यूमर्स ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर हम ऐसी कोई भी कमोडिटी खरीदते हैं, ऐसी कोई भी सर्विस लेते हैं, तो हम उसके पीछे इस हॉलमार्क को या फिर इस आईएसआई मार्क को पूरी तरह से अच्छे से चेक कर लें। स्टूडेंट्स, आपको एज कंज्यूमर्स इन लोगोस को ध्यान में रखना है। ये आईएसआई, हॉलमार्क और एगमार्क के लोगोस हैं जो कि अगर आप गुड्स के पीछे चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या वो कमोडिटी सेफ और सिक्योर है, क्या वो पूरी तरह से एश्योर्ड है, और तभी आप उस गुड को, उस सर्विस को परचेज करें। I hope students अब आप अच्छे से एज कंज्यूमर्स अपने राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को समझ चुके हैं, क्योंकि अगर हम अवेयर हैं, हम कॉन्शियस हैं, तो हम खुद को मार्केट में एक्सप्लोइटेशन और इनजस्टिस से बचा सकते हैं।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
लेकिन स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर को खत्म करने से पहले मैं आप सबको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में बताना चाहती हूँ, और वो ये है कि इन डिफरेंट गवर्नमेंट सेट डिपार्टमेंट्स ने पूरी तरह से कंज्यूमर्स को अवेयर करने के लिए डिफरेंट मूवमेंट्स चलाई हैं, जैसे कि जागो ग्राहक जागो। इन मूवमेंट्स के थ्रू कंज्यूमर्स को एजुकेट किया जाता है कि वो अपने राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज का ध्यान रखें। तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमने कवर कर लिया है हमारे आज के लेक्चर को, और अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलकर जानेंगे कि कैसे हम आखिर इन कंज्यूमर मूवमेंट्स को और आगे बढ़ाएं और इन्हें कैसे लार्ज स्केल पर लाया जाए। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।
I am sure students आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से एक मजेदार तरीके से अपने हर कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए pustack app, जहां आपके लिए और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि आपके लिए सैम्पल पेपर्स हैं, back exercise solutions, step videos and much more. So what are you waiting for? Download the app now.